तो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competitive funda पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बड़ी इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं। दोस्तों, इसमें पुलिस भर्ती ने एक बड़ा जवाब दिया है, उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उसकी जो ऑडियो है वो भी मैं आपको इस वीडियो में सुनाने वाला हूँ। दोस्तों, ये वीडियो है वो UPSI 2016 के कैंडिडेट और constable bharti 2018 के और constable bharti 2013 के, इन तीनों तरह के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत ही बड़ा जो एक जवाब है उसमें भर्ती बोर्ड द्वारा दिया गया है। इसमें जो ऑडियो दी गई है उसमें तीनों भर्ती के बारे में बताया गया है कि इनका रिजल्ट आपको कब देखने को मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं, इसमें भर्ती बोर्ड ने बोला है UPSI 2016 का जो रिजल्ट है वो एक या दो दिन में जारी हो जाएगा। इसके लिए बहुत ही जल्द प्रयास चल रहे हैं। और दोस्तों, ये बिल्कुल अफवाह नहीं है जैसा कि लोग बोल रहे थे कि रिजल्ट नहीं आएगा, तो बिल्कुल ये रिजल्ट आने के चांसेस बिल्कुल लग रहे हैं। जहां तक अगर बात हुई थी कि 28 फरवरी से पहले भर्ती बोर्ड इसका रिजल्ट जारी कर देगा, तो उसी के जो लिए प्रयास हैं वो जारी हैं। बाई चांस हो सकता है 28 से एक दो दिन लेट हो जाए, लेकिन रिजल्ट आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा। अगर हम constable bharti की बात करें तो मुझे लगता है हो सकता है अगर 28 फरवरी तक UPSI का रिजल्ट आता है तो constable bharti का भी रिजल्ट एक या दो दिन के अंदर, यानी कुल मिला के आचार संहिता से पहले इन दोनों भर्तियों के रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। ऐसा भर्ती बोर्ड ने क्यों कहा है वो सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो चलिए पहले हम ऑडियो को सुन लेते हैं।
हाई कोर्ट के आई है, लेकिन जो भर्ती हो रही है पहले इस पर ध्यान दे के पंद्रह बीस दिन बाद उसको शुरू।
अभी सब इंस्पेक्टर का रिजल्ट निकाल रहे हैं, सब इंस्पेक्टर का रिजल्ट निकाल लेने दो और इसका रिटर्न वाला हो गया, ये रिटर्न का एग्जाम हो गया, नहीं तो आचार संहिता लग जाएगी तो दिक्कत होती है।
सर हमारा भी बहुत पुराना है।
तो फिर
हाई कोर्ट के आई है, लेकिन जो भर्ती हो रही है पहले इस पर ध्यान दे के पंद्रह बीस दिन बाद उसको शुरू।
अभी सब
तो देखिए दोस्तों, आपने पहला ऑडियो जो है वो सुन लिया होगा। इसमें भर्ती बोर्ड ने कहा है कि हम UPSI जो 2016 का रिजल्ट रुका हुआ है उसका रिजल्ट निकालने वाले हैं। और अगर बात करें कांस्टेबल 2018 की बात की गई है इसमें कि जो कांस्टेबल 2018 का एग्ज़ाम हो चुका है उसका भी रिजल्ट बहुत ही जल्द निकालने वाले हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि जो आप सभी जानते हैं कि आने वाले समय में जो है कुछ ही दिनों बाद आचार संहिता लग जाएगी, जिसके बाद क्या होने वाला है कि इलेक्शन होंगे और उस दौरान शायद कोई भी ऑर्डर पेश नहीं हो पाए। तो ये सारी चीज़ें हैं और जिसके लिए भर्ती बोर्ड बहुत जल्दी प्रयास कर रहा है कि upsi 2016 का रिजल्ट जारी कर दे और उसके बाद जो है कांस्टेबल 2018 का जो रिटन एग्ज़ाम के लिए होना है वो भी जारी हो जाए। तो ये सारी प्रक्रियाएं हैं, भर्ती बोर्ड इसके लिए प्रयास कर रहा है। चलिए दूसरी जो ऑडियो है उसको भी देख लेते हैं, उसमें भर्ती बोर्ड ने क्या जवाब दिया।
अब अब जो है तुरंत दो मिनट में तुम्हारा हो गया, इतने चेयरमैन आए कहाँ चले गए सब?
क्योंकि सर अधिक नहीं सर अधिकतर बच्चे आउट ऑफ एज हो गए हैं थोड़ा सा।
आप पंद्रह दिन तक कोई नज़र नहीं आएगा मुझे। पहले ये काम कर लेने दो, नहीं पता लगा इस तुम्हारे चक्कर में हम ये हमारा ये भी लटक जाएगा।
ये डिस्टर्ब हो जाएगा।
नहीं हम बिल्कुल सर वेट कर लेंगे।
दो अभी सब इंस्पेक्टर का रिजल्ट मुझे निकाल लेने दो, आज कल में आ जाएगा। फिर उसके बाद में ये रिटर्न का रिजल्ट निकाल लेने दो, बच्चों की फिर दौड़ चुनाव में हो, हो जाएगी। ये जो पच्चीस लाख बच्चे एग्जाम दिए हैं, ठीक है ना, उसके बाद दिमाग लगाऊँगा।
जी। नहीं सर करेंगे।
ऑलरेडी आपकी फाइल को हमने पूरा अपने लीगल सेक्शन में दे दिया कि पूरा स्टडी कर डालें।
सर एक सेकंड सर।
हाँ, अब अब जो है तुरंत दो मिनट में तुम्हारा हो गया, इतने चेयरमैन आए कहाँ चले गए सब।
बस थोड़ा सा एक ये है। क्योंकि सर अधिक नहीं सर अधिकतर बच्चे आउट ऑफ़ एज हो गए हैं थोड़ा सा।
आप पंद्रह दिन।
तो दोस्तों आपने ये दूसरी ऑडियो भी सुनी होगी, इसमें आपको बिल्कुल जो अधिकारी हैं उनके द्वारा कहते हुए सुना मिला होगा कि उन्होंने कहा है UPSI का जो रिजल्ट है आज या कल में जारी हो जाएगा। तो देखिए हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि रिजल्ट आज आ जाएगा या कल आ जाएगा, क्योंकि 28 तारीख है कल, और जैसा कि हम लोग वेट कर रहे हैं कि 28 से पहले रिजल्ट आने के लिए भर्ती बोर्ड के द्वारा बोला गया था, तो वही हम उसको उम्मीद में रखते हुए हम ये से देख सकते हैं कि जो रिजल्ट है आपको एक या दो दिन यानी आज या कल में आपको देखने को मिल सकता है upsi 2016 का। अगर कांस्टेबल भर्ती की बात करें तो इसके लिए जो रिजल्ट है वो भी इसके उपरांत एक या दो दिन के अंदर ही जारी हो जाएगा, क्योंकि भर्ती बोर्ड पूरी तैयारी में लगा हुआ है कि आचार संहिता से पहले इन दोनों के रिजल्ट जारी हो जाएं। तो दोस्तों और इसमें जो 2013 वाले कैंडिडेट थे उनके लिए भी बात की गई है, उसमें उन्होंने भर्ती बोर्ड ने कहा है कि आपकी जो प्रक्रिया है वो भी चल रही है, लेकिन जो है इन दोनों के रिजल्ट के बाद आपकी जो है प्रक्रिया आगे बढ़ाई जाएगी, यानी आपको जो है 15 दिनों तक भर्ती बोर्ड नहीं आना है, यानी बार-बार आप जो आप एप्लीकेशन लेकर आते हैं उसको मैं एक्सेप्ट तो कर लूँगा, लेकिन उस पर प्रक्रिया नहीं हो पाएगी। तो आप लोग 15 दिनों तक हमें टाइम दीजिए, उसके बाद हम जो है आगे प्रक्रिया बढ़ाएंगे। तो ये तो थी 2013 से संबंधित। अगर हम upsi 2016 की बात करें तो 2016 में ये कहा गया है कि आज या कल में रिजल्ट जारी हो जाएगा। दोस्तों अगर ये जो ऑडियो मैंने अभी आपको सुनाया है, अगर इसका जो फुल ऑडियो है वो आप सुनना चाहते हैं तो आप हमारे Facebook जो ग्रुप है उसको Join कर लीजिए, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से आप उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे Facebook ग्रुप को Join कर लीजिए। वहाँ पर इसका जो फुल वीडियो है, 3 मिनट का समथिंग वीडियो है, वो आपको सुनने को मिल जाएगा। उसमें आप सारी चीज़ें जो हैं अच्छे से समझ पाएंगे कि क्या-क्या भर्ती बोर्ड ने कहा है। मैंने यहाँ पर सिर्फ शॉर्ट वीडियो आपको दिखाया है जिसमें पॉइंट टू पॉइंट बात की गई है। भर्ती बोर्ड ने बताया है कि upsi का जो रिजल्ट है upsi 2016 का, वो आज या कल में जारी होने वाला है, ठीक है। और अगर कांस्टेबल भर्ती की बात करें तो उसके लिए भी बहुत ही जल्दी प्रक्रिया चल रही है, यानी उसका भी रिजल्ट upsi के एक या दो दिन के बाद आ जाएगा। क्योंकि ऐसा इसलिए भर्ती बोर्ड का कहना है कि अगर ये रिजल्ट जारी हो जाएगा 2018 का तो इसके लिए जो रनिंग DVPST होना है तो वो आचार संहिता के दौरान चल सकती है, लेकिन रिजल्ट की जहां बात है वो जारी नहीं हो सकता, इसीलिए इसका रिजल्ट जल्दी से जल्दी जारी करने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि अगर इनका 18 कांस्टेबल का रिजल्ट आ जाता है या फिर upsi 2016 का रिजल्ट आ जाता है, उसके बाद इनके लिए upsi का जहाँ मेडिकल होना है वो, और अगर 2018 का फिजिकल और DBPST वगैरह होना है, तो इन सारी चीज़ों के लिए क्या है, आगे प्रक्रिया चल सकेगी। तो इसका रिजल्ट निकालना भर्ती बोर्ड के लिए बहुत ज़रूरी है और सारा जो फोकस है भर्ती बोर्ड इस समय इन्हीं दोनों भर्तियों के ऊपर कर रहा है। तो ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है दोस्तों यूपीएसआई के कैंडिडेट के लिए, क्योंकि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो यूपीएसआई के कैंडिडेट हैं 2016 के, कुछ आगे भी फ्यूचर में जो आने वाली नई भर्ती है उसके लिए भी आवेदन करेंगे, और बहुत सारे ऐसे हैं जो कांस्टेबल के, के कैंडिडेट हैं, तो उन सभी के लिए ये बहुत ही बड़ी न्यूज़ है। दोस्तों इस ऑडियो का जो फुल वर्जन है, फुल जो है, आप ज़रूर सुनिएगा। उसका लिंक अपने ग्रुप का मैं लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप ज़रूर उसे ज्वाइन करिएगा और वहां पर आपको जो है उसका ऑडियो फुल मिल जाएगा। वो ऑडियो अच्छे से सुनिएगा, उसमें आपको सारे जितने भी डाउट हैं आपके क्लियर हो जाएंगे, आपको मुझे कमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आज और कल तक और इंतज़ार कर लीजिए upsi 2016 के रिजल्ट के लिए, हो सकता है आज शाम तक आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाए। दोस्तों जो भी है थोड़ा बहुत लेट हो रहा है, वो प्रक्रिया में लेट हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि upsi 2016 का रिजल्ट जारी नहीं होने वाला है। आप बिल्कुल उम्मीद रखिए 28 फरवरी अगर लेट हुआ तो एक दो दिन ऊपर हो सकता है, लेकिन आचार संहिता से तो पहले आ ही जाना है, ये पक्का 100% न्यूज़ है, इसमें बिल्कुल कोई दोहराया नहीं है। भर्ती बोर्ड पूरी प्रक्रिया में लगा हुआ है, पूरा इस चीज़ के प्रयास में है कि 2016 का और कांस्टेबल 2018 भर्ती का जो रिजल्ट है वो जल्दी से जल्दी जारी कर दे। तो दोस्तों तो दोस्तों आप सभी लोग दिल थाम के बैठिए, आपको जो है upsi 2016 का रिजल्ट जल्द देखने को मिलने वाला है। आज या कल वेट कर लीजिए और आपको ये रिजल्ट देखने को मिलेगा। क्योंकि दोस्तों, और आप बिल्कुल परेशान मत होइए, रिजल्ट भर्ती बोर्ड पूरी तरह से इसको लाना चाहता है। बस ये समझिए कि रिजल्ट में कुछ ही देरी हो रही है, जो भी प्रक्रिया हो सकता है भर्ती बोर्ड क्या उसकी परेशानी रही है, क्योंकि आप सभी जानते हैं अगर ये वीक लेट हुआ, कल 28 है आप सभी जानते हैं, और कल जो है बृहस्पतिवार है, फिर शुक्र और शनिवार दो दिन बच जाएंगे, फिर संडे आ जाएगा, तो बहुत लंबा ये टाइम चला जाएगा। अगर हद से हद अगर ये रिजल्ट लेट हुआ तो इस हफ्ते के लास्ट यानी सैटरडे तक आपको पक्का देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए। और रिजल्ट के लिए देखिए जो भी होगा, अब रिजल्ट में कुछ भी नहीं किया जा सकता, आप तो कुछ नहीं कर सकते, आपने एग्ज़ाम दिया, आपके जितने भी मार्क्स बने उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप ये चीज़ बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए कि आपके कितने मार्क्स हैं, आपका कट ऑफ में जो है सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, ये सारी चीज़ें अब जो है आप भगवान पे छोड़ दीजिए और आराम से शाम को मंदिर जाइए, भगवान को प्रसाद चढ़ाइए तो अच्छे से, और हो सकता है आपको शाम को रिजल्ट देखने को मिल जाए। क्योंकि अब आपके हाथ में कुछ नहीं है, जो भी मेहनत थी आपने की, आपने डी वी पी एस टी नहीं, आपने जो है अपना फिजिकल कंप्लीट किया, रिटर्न में अपने नंबर लेके आए, उसके बाद आपके हाथ में नहीं है, जो भी होगा भगवान आपके लिए कुछ अच्छा सोचा होगा, क्योंकि इतना लंबा समय हुआ है तो आप सभी का जो है सिलेक्शन हो जाएगा। अगर हम 2018 की बात करें तो उनके लिए तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, क्योंकि उनका भी एग्ज़ाम रिटन एग्ज़ाम का ये रिजल्ट है, उसके बाद उन्हें का तो डी वी पी एस टी और रनिंग वगैरह होनी है, क्योंकि सरकार ये चाहती है कि जो जो कांस्टेबल 2018 की भर्ती है वो छः माह के अंदर कंप्लीट हो जाए, यानी अगले माह में इसको पूरी तरह से जो है बच्चों को फाइनली मेडिकल के लिए बुलाना चाहती है। तो ये सारी प्रक्रिया कांस्टेबल भर्ती के लिए है, इसलिए कांस्टेबल भर्ती की प्रक्रिया तेज़ी से चल रही है। और यूपीएसआई की तो सभी लोग जानते हैं कि बहुत सारे कैंडिडेट परेशान हैं इसके लिए, तो इसका रिजल्ट भी भर्ती बोर्ड जल्द ही लेकर आएगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा। वीडियो अगर आपको उपयोगी लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी हमारे साथ जुड़ पाएँ। और ये जो यूपी की कांस्टेबल UPSI 2016 की भर्ती चल रही है, इसके रिलेटेड जो भी न्यूज़ होगा मैं आपको अपने चैनल पर प्रोवाइड कराता रहूँगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएँ। दोस्तों ऐसे ही 2016 की और जो भर्ती है उससे अगर आप संबंधित हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा जो नीचे ग्रुप का लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उससे भी हमारे Facebook ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, जय हिंद।